दोस्तों चाच जिसे बटर मिल्क पी कहा जाता है, कई लोगों को पसंद होती है नियमित चाच पीने से न केवल सेहत को फाइदा पहुँचता है बलकि दिमाग को भी खंड़क मिलती है, साथ ही त्वचा पर भी इसका अच्छा असर होता है चाच को पीने के अलावा इसके कुछ नुस्खे भी है जिन्हें आप आजमा सकते हैं तो जानते हैं चाच पीने के फाइदे और न नमबर एक चाच का सेवन भुने जीरे के साथ किया जाए तो पाचन अच्छे से होता है और पेट की गर्मी वह अन्य समस्याओं से बचा जा सकता है यह तरलता बनाए रखने में भी मददकार है नमबर दो मोटा पा अधिक होने पर चाच को छौप कर सेंधा नमक डाल कर पीने से फाइदा होता है उच्चरक चाप होने पर गिलुए का चून मठी के साथ लग ना चाहिए वही सुबह शाम मठा या दही की पतली लस्सी पीने से स्मरंग शक्ती तेज होती है नमबर तीन बार बार हिचकी आने की समस्या हो तो चाच में एक चम्मत सौंट डाल कर सेवन करना लाब दायक होगा उटी आने या जी मचलाने पर चाच में जायफल घिसकर इसके मिश्रन को पीने से लाब मिलता है नमबर चार सौंदर्य समस्याओं के लिए भी चाच बेहत फाइदेमन चीज है चाच में आता मिलाकर बनाए गए लेप को लगाने से त्वचा की जुरियां कम होती है इसके अलावा गुलाब की जड़ को चाच में पीसकर चेहरे पर लगाने से मुहासे खत्म हो जाते है नमबर पांच अगर आप अत्यधिक तनाव से गुजर रहे हैं तो नियमित चाच का सेवन आपके लिए लाबदायक होगा वही शरीर के साथ साथ दिमाग की गर्मी को कम करने में भी चाच का सेवन लाब प्रद है नमबर छे शरीर के किसी भाग में जल जाने पर तुरंट चाच लगाने से लाब होता है खुजली की समस्या होने पर अमलतास के पत्ते चाच में पीस ले और शरीर पर मलें कुछ देर बाद स्नान करें शरीर की खुजली नश्ट हो जाती है नमबर साथ जहर को उतारने में भी इसका प्रयोग किया जाता है किसी व्यक्ति द्वारा जहर खाने पर उसे बार बार फीका मठा पिलाने से लाब होता है परंतु डॉक्टर की सलाह जरूरी है विशेले जीव जन्तु के काटने पर मठे में तंबाकू मिला कर लगाना लाभख दह होता है नमबर आठ एडिया फटने की समस्या होने पर छाच बनाने पर निकलने वाला ताजा मक्षन लगाएं ऐसा करने से फटी एडिया जल्दी ठीक हो जाती है नमबर नौ बाल जढ़ने पर भी छाच हसरकारी है इसके लिए बासी छाच से सप्ताह में दो दिन बालों को धुना लाप्रद होता है